बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं Python backend web development with Django framework और कल हमने अपने कोर्स का इंट्रोडक्शन लिया था, जिसमें हमने जस्ट इतना देखा था कि हम अपने कोर्स में क्या पढ़ेंगे, हमारा कोर्स बेसिकली है क्या और कि क्या फ़ायदे हैं और कौन कौन सी चीज़ें हम कवर करेंगे, प्रोजेक्ट्स वगैरह क्या बनाएंगे वगैरह वगैरह। एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन के बाद आज हम अपना, यानी कि अगर देखा जाए तो प्रैक्टिकली हमारा ये आज पहला लेक्चर है Python, इसमें हम स्टार्टिंग जो है Python से करेंगे कि how to install a Python. ठीक है, हम कल डिटेल में पढ़ चुके हैं कि Python बेसिकली है क्या, एक programming लैंग्वेज है, मोस्ट पावरफुल programming लैंग्वेज है और काफ़ी सारी चीज़ों के लिए यूज़ होता है, for machine learning, for artificial intelligence, for web development, for desktop side applications वगैरह, काफ़ी सारी चीज़ों के लिए हम Python यूज़ करते हैं। ठीक है, आज हम पूरी तरह से Python आते हैं कि how to use, how to install a Python and उसके पर हम एक पहला प्रोग्राम बनाएंगे कि Python पे किस तरह से कोडिंग की जाती है। तो सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र पर आ जाते हैं और ब्राउज़र पे सिंपल Python लिख के मैं सर्च कर लेता हूँ अपने गूगल पर एंड हमारे पास Python का एक ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, welcome to Python dot O R G. हमने सिंपली इसमें जाना है। यहाँ पर आपको Python से रिलेटेड कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगी। ठीक है, कम्युनिटी इसकी बहुत बड़ी है। ठीक है, सक्सेस स्टोरीज वगैरह। Python को इस वक्त स्पॉन्सर्स दुनिया की टॉप कंपनीज कर रही हैं, जो कि अगर मैं डाउनलोड्स की तरफ आऊँ, ठीक है, तो यहाँ हम नीचे देख सकते हैं कि देखें Python को इस वक्त दुनिया की टॉप आईटी कंपनीज जो है वो स्पॉन्सर कर रही हैं, यानी Python की जो अपग्रेडेशन में जो न्यू वर्जन्स आ रहे हैं, यानी कि बहुत सारे दुनिया के developers, hundreds of developers and hundreds of IT companies मिलके इस वक्त Python को और ज़्यादा मार्केट के अंदर यानी कि अच्छा बनाने में मसरूफ़ हैं वो, और ज़्यादा सिक्योर बनाने में वो लोग मशहूर मसरूफ़ हैं। तो क्योंकि हम विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं तो हमारे पास ऑटोमेटिकली वेबसाइट में आ गया download the latest latest version for Windows, और इस वक्त लेटेस्ट वर्जन Python का है 3.12। ठीक है, कि अगर आप में से कोई ऑपरेटिंग सिस्टम कोई दूसरा यूज़ कर रहा है like Linux, Unix, Mac and कोई भी अनदर ऑपरेटिंग सिस्टम है तो उसके लिए भी यहाँ पर Python अवेलेबल है। यानी कि इस वक्त Python जो है वो दुनिया के हर ऑपरेटिंग सिस्टम पर इजीली चलाया जा सकता है और उस पर काम किया जा सकता है, ठीक है। हम सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोड Python पे एंड डाउनलोड Python पर क्लिक करने पे ये हमारे पास हमारे सिस्टम में डाउनलोड होगा एंड आफ्टर डाउनलोडिंग हम इसको इंस्टॉल करेंगे। तो फ्यू सेकंड्स Python की डाउनलोड पे हम आ जाते हैं Python की डॉक्यूमेंटेशन की तरफ के देखें डॉक्यूमेंटेशन में हमारे पास क्या-क्या है। डॉक्यूमेंटेशन में हमारे पास बिगनर गाइड है कंप्लीट, के moderate level, advance level and देखें नीचे कंप्लीट ट्यूटोरियल्स हैं, what's new in Python 3.12, library references, language references, ठीक है, तमाम चीज़ें हमें Python की इस लाइब्रेरी के अंदर भी यानी कि जो डॉक्यूमेंटेशन है इसमें मिल जाएंगी Python से रिलेटेड, ठीक है, जिसमें हम डिटेल में Python के बारे में पढ़ सकते हैं कि Python क्या क्या कर सकता है, ठीक है। मैंने एक ज़ुबानी तो चीज़ें बता दी कि Python क्या क्या कर सकता है, ठीक है, मगर यहाँ पे इनके इस डॉक्यूमेंटेशन में और ज़्यादा डिटेल में बहुत सी ऐसी चीज़ें भी Python कर सकता होगा कि पॉसिबल है कि इस वक्त वो मुझे भी पता ना हो कि Python पे और क्या क्या कर सकते हैं। तो Python की डाउनलोडिंग पे हमने लगा दिया है। हम आ जाते हैं अपने माई पीसी एंड डाउनलोड्स की तरफ एंड प्रोग्राम्स, तो यहाँ पे क्लोज दे देंगे। Python का एग्जी फाइल हमारे पास डाउनलोड होकर आ चुका है। हमने सिंपली क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है अपने पास। मैं जैसे ही इस पे एंटर करूंगा, एंटर करने पर हमारे पास एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा। ये सेटअप विंडो है। तो क्योंकि Python मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो तभी ये मुझे कह रहा है कि जो है वो मॉडिफाई, रिपेयर वगैरह के ऑप्शंस आ रहे हैं मेरे पास, ठीक है। मैं इसको मॉडिफाई, रिपेयर या अनइंस्टॉल वगैरह नहीं करूंगा, ठीक है। अदरवाइज इसका सिंपल जो है वो मैं अगर बताता चलूं कि हम जैसे ही यहाँ पे Python के सेटअप पे जब डबल क्लिक करते हैं तो एक नॉर्मली जो भी सॉफ्टवेयर हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल होता है, हम लैपटॉप में इंस्टॉल करते हैं, इसकी इंस्टॉलेशन बिल्कुल उसी तरीके से है। सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग में जैसे ही डबल क्लिक करते हैं, जो फर्स्ट जो पॉपअप ओपन होता है उसमें इंस्टॉल का ऑप्शन होता है।
उसके नीचे यहाँ पर कोने में आपको एड पाथ का एक चेक बॉक्स नजर आएगा, उसको लाजमी चेक करना है, ठीक है। जैसे कि दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं लाइक जावा हो गया, अगर आप में से किसी ने भी जावा पे काम किया है, जावा की इंस्टॉलेशन के बाद हम इन्वायरमेंटल वेरिएबल्स के अंदर जाके एक पाथ जो है वो सेट कर रहे होते हैं वगैरह वगैरह, तो वो Python की यहाँ पे इंस्टॉलेशन में ही वो ऑप्शन मौजूद होता है। नीचे यहाँ पे कॉर्नर पे एक ऐड पाथ का एक पॉपअप आता है, ठीक है, सिंपली सिर्फ उसको क्लिक करना है, ठीक है। या मैं वन सेकेंड एक और चीज़ देख लेता हूँ क्योंकि मैं कंप्लीट इंस्टॉलेशन में मैं नहीं जाना चाह रहा। Python मैं बताता हूँ। ओके, दिस वन, बस ये इमेज आ गई, ठीक है, दिस वन। देखिए फर्स्ट टाइम डबल क्लिक करने पे ये पॉपअप ओपन होता है हमारे पास, जिसमें हमारे पास देखिए ये जो नीचे ऑप्शन है ना एड पाथ, सिर्फ इसको चेक कर लेना है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे इस एड पाथ को चेक करके इंस्टॉल नाउ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे ये इंस्टॉल हो जाएगा, आगे कोई ऑप्शन नहीं आता, ठीक है। जैसे ही हमारे पास एक प्रोग्रेस बार कंप्लीट हो जाएगी, यहाँ पे सिंपली क्लोज का बटन आ जाएगा एंड क्लोज कर देना है उसको, ठीक है। आगे कोई ऑप्शन नहीं आता। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करने के बाद ये डायरेक्ट इंस्टॉल होके क्लोज का बटन आ जाता है, इसको क्लोज कर देना होता है। सिर्फ नीचे आपने याद रखना है इंस्टॉलेशन के टाइम कि यहाँ पे एड पाथ के जो है वो चेक बॉक्स को लाजमी चेक करना है, ठीक है। सिंपल एक छोटा सा ये हमारे पास ये ऑप्शन है जो सिलेक्ट करना होता है ड्यूरिंग इंस्टॉलेशन, ठीक है। आफ्टर दिस जब आप क्लोज कर लेंगे इसको, ठीक है, हमने क्लोज कर दिया, ठीक है, एंड आफ्टर क्लोज, ठीक है, हमने क्लोज कर चुके हैं हम इसको। ओके, सो आफ्टर इंस्टॉलेशन हमने सिंपली सी एम डी पे जाना है, ठीक है, अपने कंप्यूटर में सिंपली सी एम डी सर्च करना है। सी एम डी को ओपन करके कि हम किस तरह से चेक करेंगे क्या मेरे पास सक्सेसफुली जो है वो Python इंस्टॉल हो चुका है या नहीं। तो यहाँ पे सिंपली ओनली Python लिख के हम जैसे ही इंटर करेंगे, जस्ट Python लिख के सी एम डी पे इंटर करना है, तो यहाँ पे देखें हमारे पास क्या आ जाएगा। अगर आपके पास ये मैसेज आ रहा है, यानी कि Python का वर्जन अगर आपको ये बता रहा है Python 3.12, इट मीन्स कि आपके पास Python जो है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। कि अगर नहीं होगा तो यहाँ पे not installed, command not found error आ जाता है, ठीक है। तो हमारे पास Python जो कि सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है, तो ये इसी इसी वजह से हमें यहाँ पे Python का वर्जन दिखा रहा है कि Python इज इंस्टॉल्ड। हमारे सिस्टम में Python का ये वर्जन जो है वो इंस्टॉल्ड है।
आफ्टर दिस हमें एक और सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है जो कि बेसिकली क्या है, एडिटर, ठीक है, कोड एडिटर। कोड एडिटर की हमें नीड है और कोड एडिटर जो है हमने कौन सा यूज़ करना है, हम वी एस कोड यूज़ करेंगे, ठीक है। सिंपली वी एस कोड लिख के हम जैसे ही सर्च करेंगे गूगल गूगल पर तो विजुअल स्टूडियो कोड एक इस वक्त बहुत ही बेहतरीन जो है एक कोड एडिटर है, एक कंप्लीट आईडीई नहीं है, एक सिंपल विजुअल स्टूडियो भी आता है, विजुअल स्टूडियो कोड नहीं, ओनली विजुअल स्टूडियो, तो वो एक बहुत बड़ी आईडीई है कंप्लीट और वो तकरीबन दस पंद्रह जीबी का एक पूरा सेटअप है। तो हमने simply visual studio code install कर लेना है अपने पास और अगर आप स्टूडेंट्स जो हैं ऑलरेडी programming करते रहे हैं तो आई होप कि आपके पास ये जो आईडीई है ये ऑलरेडी अवेलेबल होगा, क्योंकि इस वक्त बहुत पॉपुलर है <clears throat> विजुअल स्टूडियो कोड। इसकी एक खासियत ये है कि इस कोड एडिटर के अंदर मल्टीपल लैंग्वेजेस की एक्सटेंशंस जो है वो इंस्टॉल हुई हुई होती हैं, या फिर जो भी हम फाइल किसी भी पर्टिकुलर programming लैंग्वेज की जब इस कोड एडिटर के अंदर ऑन कर रहे होते हैं तो ये एडिटर उसकी वो एक्सटेंशन ऑटोमेटिकली खुद भी इंस्टॉल कर लेता है अपने पास और फिर हम इजीली जो है वो कोड स्निप्ट्स जो है वो यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर किसी भी programming लैंग्वेज के, ठीक है। अब क्योंकि मेरे पास visual code visual studio code जो है वो भी ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, हम इसको डाउनलोड नहीं करते। आप लोगों ने भी सिंपली क्या करना है, विजुअल स्टूडियो कोड अपने पास डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है और मेरे पास ये यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। Python की एक और खासियत है कि जैसे कि अगर आप में से किसी ने scripting programming language like a PHP use किया है तो पीएचपी में क्या होता है, एक सर्वर इंस्टॉल करना होता है और फिर पीएचपी की फाइल्स जाके उस सर्वर के खास किस्म के फोल्डर एच टी डॉक्स या डब्ल्यू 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 नाम का जो फोल्डर होता है उसमें जाके हमने अलग से खास जाके सेव करनी होती हैं फाइल्स। तो Python में ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। Python में हमारे पास क्या होता है कि आप अपने लैपटॉप, अपने कंप्यूटर, अपने सिस्टम में जहां चाहें, जिस ड्राइव के अंदर चाहें आप एक फोल्डर बना लें, उस फोल्डर के अंदर आप Python की फाइल्स जो हैं वो सेव करते जाएं और वो यानी कि आपके कंप्यूटर में जहां पर कहीं भी वो फोल्डर होगा वो सक्सेसफुली काम करेगा, ठीक है।
तो ये हमने विजुअल स्टूडियो कोड जो है अपने पास ओपन कर लिया है। एंड uh, मेरे पास एक फोल्डर इस वक्त अवेलेबल है with the name of Python class ठीक है? मैंने एक Python क्लास के नाम का एक फोल्डर अपने पास बना लिया है दिस वन जो कि मेरे पास अवेलेबल है मेरे डी ड्राइव में, ठीक है? मेरे डी ड्राइव के अंदर दिस वन एंड यहाँ कहीं पे मैंने Python क्लास दिस वन ये मैंने फोल्डर बना लिया है कहीं पे जाके, ठीक है? तो इस फोल्डर के अंदर हमने Python की जो फ़ाइल है वो जाके सेव करनी है। मैं यहाँ पे सबसे पहले इस कोड एडिटर के अंदर फोल्डर को सिलेक्ट करके मैं इसके अंदर यहाँ न्यू फ़ाइल पे क्लिक कर रहा हूँ या फिर राइट क्लिक करके न्यू फ़ाइल भी कर सकते हैं हम फोल्डर पे। इस तरह से फ़ाइल में से जाके न्यू टेक्स्ट फ़ाइल भी कर सकते हैं, ठीक है? तो मैं सिंपली यहाँ इस फोल्डर के अंदर एक न्यू फ़ाइल क्रिएट कर रहा हूँ with the name of any name, ठीक है? फ़ाइल नेम आपका कोई भी हो सकता है, मगर याद रहे एक प्रोफेशनल तरीका ये होता है। अब क्योंकि ये तो हमारे पहला क्लास है, ठीक है? हम यानी कि कोई काम नहीं कर रहे, कोई प्रोजेक्ट नहीं बना रहे, कोई सिस्टम नहीं बना रहे, तो इस वक्त तो क्योंकि ये हमारा एक पहला फ़ाइल है, हम इसको किसी भी नाम से सेव कर लेते हैं। मगर एक प्रोफेशनल तरीका क्या होता है कि इन फ्यूचर जब आप किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, किसी पर्टिकुलर सिस्टम पे काम कर रहे हो, तो जिस किस्म की काम, यानी कि सपोज़ कि मैं किसी फ़ाइल पे आ, कोई स्टूडेंट्स रिकॉर्ड से रिलेटेड काम कर रहा हूँ, तो फ़ाइल नेम भी हमेशा वैसा रखें ताकि फ़ाइल के नेम से ही पहचाना जा सके कि यानी कि हम कोई काम कर रहे हैं, यानी कि इस फ़ाइल के अंदर कौन सा काम हो रहा है, ठीक है, स्टूडेंट से रिलेटेड काम हो रहा है, या इस फाइल के अंदर टीचर से रिलेटेड काम हो रहा है, या इस फाइल के अंदर कोई दूसरे किस्म का हम काम कर रहे हैं, तो काम कौन सा कर रहे हैं वो लाजमी यहाँ पे फाइल का नाम हमेशा वैसा होना चाहिए ताकि फाइल नेम से ही पता लग जाए कि हम क्या काम कर रहे हैं, ठीक। मैं यहाँ पे ऐप नाम का फाइल बना रहा हूँ और Python की जितनी भी फाइल्स क्रिएट की जाती हैं वो with dot py extension save की जाती हैं, ठीक है। जैसे कि पी एच पी की जो फाइल्स हैं डॉट पी एच पी एक्सटेंशन से सेव होती हैं, जावा स्क्रिप्ट की फाइल्स जो हैं डॉट जे एस एक्सटेंशन से सेव की जाती हैं, H T M L five dot H T M L होती हैं, सी एस एस की फाइल्स डॉट सी एस एस होती हैं। तो इस तरह से जो Python की जो, जो फाइल्स हैं जो हम क्रिएट करेंगे वो डॉट पाई एक्सटेंशन क्रिएट की जाएंगी। मैं जैसे ही यहाँ पे एंटर करूंगा तो देखें यहाँ पे जो फाइल क्रिएट हो चुका है ऑटोमेटिकली उस पर एक छोटा सा Python का लोगो आ रहा है, ठीक है। इट मीन्स के ये Python का फाइल है, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसको जूम इन कर देता हूँ ताकि आप लोगों को इजीली नजर आए। वन सेकेंड, इस तरह, ठीक है। अब मैंने कल एक छोटी सी चीज बताई थी, वो क्या कि Python एक बहुत ही ज्यादा यूजर फ्रेंडली लैंग्वेज है, ठीक है। यूजर फ्रेंडली लैंग्वेज किस तरह से, यानी कि इसके अंदर जैसे दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में टैग्स होते हैं, starting tags then closing tags, या फिर खास किस्म के पहले functions void main void functions create किए जाते हैं, या फिर क्लास क्रिएट जाती थी, जावा के अंदर क्लास पहले बनाओ फिर पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, तो इस तरह से काम हो रहा होता है। जबकि Python क्या है, बहुत ही ज्यादा यूजर फ्रेंडली लैंग्वेज है। बहुत ही ज्यादा यूजर फ्रेंडली कैसे, इसमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, कोई भी चीज प्रिंट करानी है direct print function this one, कि इसको सेमी कॉलन से क्लोज करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है, कोई सेमी कॉलन से क्लोज करने की जरूरत नहीं है, ये डायरेक्ट बस हमने इसके अंदर कोई भी चीज जो है वो लिख के प्रिंट करा सकते हैं। अब जैसे कि अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट्स में से कोई ऐसा स्टूडेंट जिसने पहले कभी प्रोग्रामिंग काम नहीं किया, तो उनके लिए बताता चलूं कि किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर कोई भी चीज़ प्रिंट करने का कोई एक ख़ास फंक्शन होता है, ठीक है। जैसे Python के अंदर प्रिंट नाम का फंक्शन है, ठीक है, इस तरह से पीएचपी के अंदर इको नाम का इस तरह से फंक्शन यूज होता है। इसी तरह से सी लैंग्वेज के अंदर प्रिंट एफ नाम का इस तरह से फंक्शन यूज होता है। तो कुछ फंक्शंस होते हैं मल्टी अलग अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लैंग्वेजेस के अंदर कोई भी चीज स्क्रीन पे एज इट इज प्रिंट करवाने के लिए, ठीक है। एंड अगर वो आप चीज प्रिंट करवा रहे हो इन टेक्स्ट फॉर्म, सपोज कि मैं अपना नाम लिख रहा हूँ, ठीक है, तो इन टेक्स्ट फॉर्म आपने कोई भी चीज प्रिंट करानी है तो वो हमेशा सिंगल या डबल कोटेशन में दी जाती है। सपोज कि मैं यहाँ पे Hello World कि मैंने लिख दिया, अब ये क्या है, ये टेक्स्ट है, तभी मैंने इसको सिंगल कोटेशन में क्लोज किया है। अब मैंने क्या करना है, इसको रन करना है। अब हमारे इस विजुअल स्टूडियो कोड एडिटर, ये जो हम एडिटर कोड एडिटर यूज कर रहे हैं विजुअल स्टूडियो कोड, इसके अंदर एक बेहतरीन ऑप्शन मौजूद है Python की फाइल्स के लिए कि मैंने डॉट पाई नाम से एक्सटेंशन सेव किया था, ऑटोमेटिकली मेरे पास यहाँ पे देखें टॉप पे राइट साइड रन का बटन बन चुका है। मैं इसको डायरेक्टली रन करूंगा यहीं से, ठीक है। यहाँ पे रन बटन पे क्लिक करते ही मेरे पास नीचे टर्मिनल ओपन हो गया। टर्मिनल बेसिकली क्या होता है, एक किस्म का सीएमडी होता है, ठीक है, कोड एडिटर के अंदर। अब देखिए मेरे पास सक्सेसफुली यहाँ पे what is this, मेरे पास वक्त सक्सेसफुली ऐप डॉट पाई जो फाइल है वो एग्जीक्यूट हुआ है और उसने Hello World देखें सक्सेसफुली प्रिंट कर दिया, ठीक है। Hello World मेरे पास सक्सेसफुली मेरे टर्मिनल में ऑन हो चुका है, प्रिंट हो चुका है। इट मींस कि ये मेरा फाइल सक्सेसफुली काम कर रहा है, परफेक्ट काम कर रहा है, ठीक है। सपोज के मैंने यहाँ पे कुछ और भी प्रिंट कराना है, um, Hello World वेलकम मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद वन सेकेंड यहाँ ऊपर रन पे क्लिक करना होगा। तो देखें ये अगेन हुआ एंड Hello World वेलकम मेरे पास प्रिंट हो चुका है, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं चाह रहा हूँ मैं वेलकम जो है वो मेरे पास मेरे न्यू लाइन पे प्रिंट हो, तो एक तरीका सिंपली ये है कि प्रिंट, दूसरा प्रिंट हमेशा न्यू लाइन पे आउटपुट जनरेट करेगा, ठीक है। मैं रन पे क्लिक कर रहा हूँ तो देखें Hello World वेलकम मेरे पास आ चुका है सक्सेसफुली। Hello World वेलकम मेरे पास यहाँ पे आ चुका है एंड मैं यहाँ पे क्लियर टर्मिनल करूंगा तो ये क्लियर हो जाएगा कि आउटपुट मल्टीपल्स यहाँ जनरेट होते जा रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से मैं वेलकम अपना नाम मैंने लिख दिया, मैंने सेव कर दिया। हमेशा जो भी चीज़ लिखनी है साथ में कंट्रोल एस सेव करते जाएं, यानी जो भी चेंजेस करते जाएं सेव करते जाएं इसको। सिंपली रन पे क्लिक करने पे वन सेकंड मेरे पास क्या प्रिंट हो गया, Hello World welcome Ali Naqi. मेरे पास एक आउटपुट आ चुका है सक्सेसफुली। तो Python के अंदर देखें Hello World का जो प्रोग्राम है वो कुछ इस तरह से काम कर रहा होता है, ठीक है। नाउ व्हाट, एक और चीज मैं यहीं पे बता देना या कवर करना चाह रहा हूं कि हमारे पास किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर Variables नाम का यानी कि एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है, ठीक है। Variables बेसिकली क्या होते हैं, variables is a memory, is a temporary memory, ठीक है। यानी कि टेम्पररी तौर पे जब तक ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है तब तक मेरे सिस्टम में एक मेमोरी बनी रहेगी। उस मेमोरी के अंदर हम जो भी चीज स्टोर करवाएंगे वो इस प्रोग्राम में यूज हो सकता है, ठीक है, जब तक ये प्रोग्राम रनिंग फॉर्म में है, एग्जीक्यूट हो रहा है, ठीक है। नाउ सपोज के आ, मैं ये चीजें हटा लेता हूँ, मैंने प्रिंट हटा दिया, मैं यहाँ पे आ गया और क्या मैं थोड़ा सा कुछ और कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे प्रिंट किया and Ali is a boy, okay, and print Ali is um what 29, okay, print Ali is from Pakistan okay कुछ इस तरह मैंने कुछ आउटपुट जो है कुछ जो है यहाँ पे लिख दिए हैं। मैं वंस अगेन ये क्लियर करके मैं इसको रन कर लेता हूँ। तो देखिए मेरे पास आउटपुट क्या है? Ali is a boy Ali is 29 and Ali is from Pakistan ठीक है? Now variables की तरफ़ आते हैं। वेरिएबल बेसिकली क्या होता है? एक टेम्पररी मेमोरी होता है। टेम्पररी मेमोरी बेसिकली बनाया क्यों जाता है? ताकि हम किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को रीयूज कर सकें। ठीक है सपोज़ जैसे कि यहाँ पे अली वर्ड है, वो तीन बार यूज़ हो रहा है। एक बार सेकंड टाइम थर्ड टाइम ठीक है? और बार बार मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ रहा है? अली लिखना पड़ रहा है, ठीक है? तो मैं क्यों ना एक ऐसी चीज़, एक ऐसी मेमोरी बना लूँ कि मुझे बार बार यानी कि अली लिखने की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि जहाँ कहीं भी मुझे अली वर्ड की ज़रूरत हो, मैं वो वो चीज़ यूज़ करूँ और अली ऑटोमेटिकली डिस्प्ले हो जाए या प्रिंट हो जाए। तो उसके लिए यहाँ पे मैं वेरिएबल बना रहा हूँ नेम नाम का। Variable it's a temporary memory. अब Python क्या है? Python एक इतनी ज़्यादा इंटेलिजेंट लैंग्वेज है कि इसको यहाँ पर बताने की ज़रूरत नहीं है कि मैं वेरिएबल बना रहा हूँ या क्या बना रहा हूँ। इसका जो इंटरप्रेटर होगा वो जब इसको रीड करेगा तो वो ऑटोमेटिकली समझ जाएगा कि यहाँ पे कोई नेम नाम की चीज़ बनी है जिसको कोई वैल्यू असाइन की जा रही है। This one is assignment operator, ठीक है। और इसको मैं क्या असाइन कर रहा हूँ? इसको मैं अली असाइन कर रहा हूँ, ठीक है। इसको अलग से सेमी कॉलन की क्लोज करने की जरूरत नहीं है, जैसे दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में होता है हर चीज को सेमी कॉलन से क्लोज करो, तो Python में ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। मैंने एक अली नाम का मेमोरी बना दिया जिसके अंदर स्टोर्ड क्या है, नेम नाम का वेरिएबल बना है, इसके अंदर स्टोर्ड क्या है मेरे पास, अली। ये एक टेक्स्ट फॉर्म में एक वर्ड है जो मैंने यहाँ पे इसके अंदर नेम नाम की मेमोरी के अंदर स्टोर कर दिया। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सपोज मैं एक के दिखाता हूं, मैंने डायरेक्ट यहाँ पे नेम लिख दिया, रन कर दिया, देखिए मेरे पास क्या प्रिंट हो रहा है, नेम इज अ बॉय, तो वेयर इज अली। तो क्योंकि ये वेरिएबल है, ये एक मेमोरी है, ठीक है, ये एक कीवर्ड है इस वक्त इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। तो कीवर्ड हमेशा जो चीज आप एज इट इज प्रिंट कराना चाह रहे हैं, जैसे ये तो is a boy as it is print हो, ये जो है वो स्ट्रिंग यानी सिंगल कोटेशन में आएगा, जबकि जो नेम है वो मैं इस तरह से बाहर रखूंगा, ठीक है। दिस वन मैंने नेम जो है सिंगल कोटेशन से बाहर रखूंगा। टेक्स्ट फॉर्म में जो भी चीज प्रिंट कराई जाती है उसको स्ट्रिंग कहा जाता है, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर क्या कहा जाता है, स्ट्रिंग, ठीक है। तो मैंने मैं इसको रन करूंगा तो रन करने पे देखें मेरे पास क्या है, अली इज अ बॉय। अब क्योंकि यहाँ पे स्पेस नहीं है, मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक स्पेस दूंगा, जिस वजह से देखें अली इज यहाँ पे बिल्कुल आपस में मिले हुए हैं, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रिंग के अंदर, टेक्स्ट के अंदर ही मैंने एक स्पेस जनरेट करा दिया ताकि वो एज इट इज डिस्प्ले हो जाए। वंस अगेन मैंने जब रन पे क्लिक किया तो मेरे पास आउटपुट क्या आ चुका है, Ali is a boy. And यहाँ पे भी अगर मैं ऐसे कर दूं नेम नेम, ठीक है, तो मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद जैसे रन करूंगा तो देखिए मेरे पास आउटपुट, आउटपुट जो है वो क्या आ गए, Ali is a boy, Ali is 29 and Ali is from Pakistan. ठीक है, मेरे पास सक्सेसफुली जो है वो आउटपुट जनरेट हो चुके हैं। ठीक है, इस अब ये यहाँ पे प्लस क्या है, ये प्लस बेसिकली कॉन्कैटिनेट ऑपरेटर है। ठीक है, कॉन्कैटिनेट ऑपरेटर क्या कहलाता है कि कोई कीवर्ड या कोई वेरिएबल अगर किसी स्ट्रिंग के साथ हम डिस्प्ले कराना चाह रहे हैं तो फिर उस स्ट्रिंग और उस वेरिएबल, उस कीवर्ड को बीच में हमने इस तरह से मर्ज करना होता है। सो इन Python हमारे पास प्लस क्या है, कॉन्कैटिनेट ऑपरेटर है, जबकि प्लस के अलावा कॉमा भी यूज होता है। ठीक है, मैंने देखे नेम के बाद यहाँ ऊपर पे मैंने कॉमा कर दिया, मैं रन कर रहा हूँ इसको, तो अभी मेरे पास सक्सेसफुली जो है वो आउटपुट जो है वो जनरेट हो रहा है। मगर कॉमा क्या करता है कि स्पेस भी ऑटोमेटिकली, इसका जो इंटेलिजेंस है वो ऐसा है कि स्पेस ऑटो जनरेट हो गया। तो अब भले आप स्पेस ना भी दें यहाँ पे, तब भी इस कॉमा से वो स्पेस ऑटो आ जाएगा एंड इस तरह से हमारे पास यूज हो गया। इसके अलावा प्लस एंड कॉमा में एक और भी डिफरेंट है जो कि मैं नेक्स्ट क्लासेस में बताऊंगा, ताकि वो ज्यादा इजीली आपको समझ में आएगा, अभी नहीं। इसी तरह से अगर मैं ऐसा करूं, मैं एक एज, एज नाम का एक वेरिएबल बना रहा हूं जिसके अंदर मैं एज क्या डाल रहा हूं, 29। ओके, न्यू स्टूडेंट्स के लिए जिनको programming पहले नहीं पता, तो उनको मैं बता दूं कि नंबर हमेशा विदाउट इस तरह से सिंगल कोटेशंस में दिए जाते हैं। ठीक है, किसी भी मेमोरी, किसी भी वेरिएबल को अगर आप नंबर असाइन कर रहे हो तो वो विदाउट सिंगल कोटेशन होगा कि number is called an integer in in any programming language, इनको इंटीजर कहा जाता है। इंटीजर जो है वो क्योंकि नंबर है, अगर सिंगल कोटेशन में होगा तो वो टेक्स्ट कंसीडर हो जाएगा। ठीक है, वो टेक्स्ट कंसीडर हो जाएगा, तो हमने टेक्स्ट कंसीडर नहीं करना, हमने ये नंबर ही रखना है, तो ये विदाउट सिंगल कोटेशन आएगा। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहाँ पे वन सेकेंड में यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, कॉमा करके एज इस तरह से मैं यूज कर लेता हूँ। ठीक है, देखिए मेरे पास अगेन क्या है, Ali is a boy, Ali is 29, जो कि एज वेरिएबल में से, क्योंकि उसकी वैल्यू क्या है 29, तो वो 29 यहाँ प्रिंट हो रहा है। जिस तरह यहाँ पे नेम की वैल्यू अली है तो अली यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो इस तरह से हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर या स्पेशली Python के अंदर जो है वो वेरिएबल्स काम करते हैं। आप जो है कॉन्केटिनेशन के लिए, अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये बीच में तो एज इट इज में डिस्प्ले कराना चाह रहा हूँ, ये क्या है, ये स्ट्रिंग है, जबकि स्ट्रिंग की स्टार्टिंग में भी एक वेरिएबल है, एंड में भी एक वेरिएबल है। तो फिर मैं क्या करूंगा कि मैं इस स्ट्रिंग को दोनों तरफ से कॉन्केटिनेट कराऊंगा, क्योंकि इस स्ट्रिंग के शुरू में भी वेरिएबल आ रहा है तो ये वेरिएबल स्ट्रिंग के साथ कॉन्केटिनेट होगा। इसी तरह से इस स्ट्रिंग के बाद भी एक वेरिएबल आ रहा है, मैं यहां से भी इस स्ट्रिंग यानी इसको इस वेरिएबल के साथ कॉन्केटिनेट करवाऊंगा डॉट की मदद से, ताकि कोई मसला ना आए। कि अब सपोज मैं ऐसा करता हूं, मैंने डॉट हटा दिए, मैंने कॉमा हटा दिया, यहां से भी और यहां से, मैंने दोनों तरफ से हटा दिए, ठीक है। मैं रन कर रहा हूं तो नाउ देखें एरर्स कुछ इस तरह से आते हैं Python के अंदर। देखिए यहाँ पे मुझे Python किस तरह से एरर दे रहा है, Python कह रहा है कि लाइन नंबर फाइव में एरर है, ठीक है, this one line number five, okay, and name यहाँ पे भाई यहाँ पे एरर है ये। अब इसका जो इंटेलिजेंस है Python Programming लैंग्वेज का, वो देखें वो प्रोग्रामर को गाइड भी करता है खुद। गाइड क्या करता है, देखें मुझे Python खुद बता रहा है कि भाई तुमने शायद कॉमा मिस कर दिया, तुमने शायद कॉमा भूल गए, फॉरगेट, ठीक है, तुम यहाँ पे कॉमा देना था तुमने कहीं पे लाइन नंबर फाइव में, जो कि तुम भूल गए हो, जिस वजह से तुम्हारे पास लाइन नंबर फाइव में ये एरर आ रहा है, ठीक है। तो Python में इस तरह से एरर्स आते हैं और वो बहुत ही एरर भी खुद यानी कि इतना इंटेलिजेंट है कि वो प्रोग्रामर को, वो डेवलपर को ऑटोमेटिकली गाइड कर लेता है कि तुमने गलती कहाँ पे की है और कौन सी गलती की है। और ये इंटेलिजेंस दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में नहीं है। ये खासियत हमारे पास Python की है कि उसमें इस तरह से चीज़ें काम करती हैं। अब देखिए मैं वन सेकेंड कॉमा यहाँ पे भी दे देता हूँ, यहाँ पे भी दे देता हूँ, एंड मैं अगेन मैंने रन किया तो मेरे पास एरर सारे खत्म हो गए एंड मेरे पास successfully Ali is a boy, Ali is twenty nine, Ali is from Pakistan जो है वो सक्सेसफुली हो गया है, ठीक है। देखिए ये कितना ज़्यादा इजी है। अगर आपने पहले प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस पढ़ी हों तो उन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के मुकाबले में Python मेरी नज़र में यानी कि सौ गुना ज़्यादा इजी है, ठीक है। इसमें हम तेज़ी से काम कर सकते हैं, इजीली काम कर सकते हैं और आगे तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा programming Python पे काम करने में, क्योंकि Python completely built in language है। इसमें तकरीबन हर चीज़ के लिए मेथड्स, फंक्शंस, क्लासेस बने हुए हैं। जस्ट नाम कॉल करवाओ या क्लासेस को इंपोर्ट करवाओ एंड आपका सारा काम हो जाएगा, ठीक है। यानी कि आपको ज़्यादा मेहनत करने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में छोटी चीज़ बनाने के लिए भी हमें बहुत ज़्यादा कोड, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तो Python के अंदर ये चीज़ नहीं है। हम सिंपली इजीली जो है वो किसी भी चीज़ पे काम कर सकते हैं और हमें कोई यानी कि इसमें डिफ़िकल्टी नहीं आती, ठीक है। इसी तरह से Python के अंदर ऑपरेटर्स भी यूज़ होते हैं, जैसे कि मैथमेटिक ऑपरेटर्स हो गए, जैसे कि प्लस, माइनस, मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड, किसी चीज़ को माइनस करना है, प्लस करना है, ठीक है। इसी तरह से relational operators, greater than, less than, इस तरह से स्ट्रिंग के बहुत ज़्यादा इसमें काम होता है, ये फंक्शंस का काफ़ी ज़्यादा काम होता है। तो हम जैसे जैसे इस Python पे आगे काम करते जाएंगे तो वो चीज़ें हमारे पास कवर होती जाएंगी, ठीक है। यहाँ तक any question, any confusion? Okay, so इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।